नमस्कार, मैं अभिषेक कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं फोकस Study With Abhi में। तो क्लास थ्री आज हमारा होगा प्राचीन भारत के इतिहास में, जिसमें हम लोग डिस्कशन कर रहे होंगे पाषाण काल यानी कि stone age. इससे पहले हमने क्लास वन में पूरी की पूरी प्राचीन प्राचीन भारत इतिहास का एक बेस बनाया था और उसमें जितने भी त्रियुग के वाले और जितने भी काल और उनके जो पहला टॉपिक जो हमारा था सोर्स में, जिसमें सिक्के के ऊपर सारी डिस्कशन की थी। तो अगर आपने वो नहीं देखा है तो आज का क्लास आपको उतना मज़ा ना आएगा और ना ही आपको चीज़ें समझ में आएगी। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्लास वन देखना। क्लास टू आप स्किप कर सकते हो क्योंकि वहाँ मैंने क्वेश्चन का डिस्कशन कराया था प्रीवियस ईयर और एक्सपेक्टेड क्वेश्चन जो आपके रेलवे पीसीएस के रेंज तक के सारे क्वेश्चन मैंने डिस्कस कराए। तो आज भी हम लोग जो डिस्कशन करने वाले हैं पाषाण काल के ऊपर में पूरा का पूरा पत्थर युग पढ़ने वाले हैं। तो एक दो चीज़ें आप समझ लो पहले कि देखिए, जैसे कि एक बात ये मैं बोलूँ कि jpsc का आपका नोटिफिकेशन आ गया है, bpsc आने वाली है, आपका स्टेट में जो पेपर है झारखंड CGL का पेपर है, BIHAR SI मेंस का पेपर है, दरोगा का पेपर है। दूसरी बात आपकी जो रेलवे का एक पेपर है केंद्र सेंट्रल की अगर हम बात करते हैं और SSC, तो पूरा का पूरा कॉम्बिनेशन यहाँ पे आपको मिल जाएगा। और यहाँ पे मैं वो सारी चीज़ें भी बता दूंगा कि कौन सा आपका जो यहाँ पे मैं चीज़ें बता रहा हूँ पीसीएस रेंज की है और कौन आपके नॉर्मल एग्जामिनेशन तक की चीज़ें हैं यहाँ पे, ठीक है। इस टॉपिक की सबसे खासियत ये है कि ये ना तो आपको किताबों में मिलेगी, टोटल के टोटल मैंने अप्रॉक्स साठ के साठ पचास या साठ पेजेस मैंने पढ़ी है, तब जा कर के इस पूरे के पूरे पाषाण काल को मैंने पाँच से छः पेज में ख़त्म किया है और बिल्कुल सरल भाषा में। तो काफ़ी अच्छे से मैंने चीज़ें समझाने की कोशिश की है, अंत तक देखिएगा तो आपको काफ़ी चीज़ें मज़ा आएगी। और इसके बाद जो है पूरा क्वेश्चन का डिस्कशन अप्रोक्स पचास क्वेश्चन इसके ऊपर ही मैं करा दूंगा, तो पूरी की पूरी दर्द दुख जितने भी है सारी की चीज़ें दूर हो जाएगी, ठीक है। तो बात करते हैं हम लोग पाषाण काल की। सबसे पहले देखिए, पाषाण काल को समझने से पहले हमने जैसे बताया था कि पाषाण काल का अर्थ हम लोग क्या समझ रहे थे कि पत्थर का युग यानी कि stone age. इसका अर्थ यह हो रहा था कि यहाँ पे जितने भी लोग थे यानी कि जो भी मानव थे, एक चीज़ समझिएगा, हम लोग जो आए हैं मानव, मानव का विकास कैसे हुआ, अचानक मानव का विकास नहीं हुआ। अगर आप सिंपल सा कंसेप्ट एक चीज़ सोचते हो तो कोई भी चीज़ का डेवलपमेंट अचानक नहीं हो जाता है, ठीक है। इस चीज़ को ग्राफ को देखो कि अचानक इसका डेवलपमेंट नहीं हुआ, इस डेवलपमेंट में इसको काफ़ी टाइम देना पड़ा था। आप जब खुद पढ़ना स्टार्ट करते हो पहली क्लास, तो क्या आपके अंदर अचानक से पूरी ऐसी चीज़ें मतलब डेवलपमेंट आ जाते हैं कि आप क्वेश्चन हर सारे क्वेश्चन सॉल्व कर रहे होते? नहीं, उसमें भी आपको काफ़ी टाइम देना पड़ता, तब जा कर के एक अच्छे लेवल तक आप पहुँचते। उसी प्रकार मानव का भी जो विकास हुआ है उसका भी एक क्रम है। काफ़ी समय के बाद अगर हम लोग ये जो काल की बात कर रहे हैं, काफ़ी हज़ार लाख वर्ष पूर्व की बात हम लोग कर रहे हैं, जहाँ पे मानव कैसा था। मेनली इस चीज़ को समझना होगा कि पाषाण काल में हम पढ़ क्या रहे हैं, पाषाण काल होता क्या है और पाषाण काल में क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं, इस चीज़ को समझना होगा सबसे पहले।
तो यहाँ पे हम लोग सबसे पहले अगर बात कर ले सिंपल सी कि अगर हम यहाँ पे अगर बात करते हैं कि आपके एग्जामिनेशन के लिए क्या क्या इंपॉर्टेंट है, तो सबसे पहले हम लोग समझेंगे कि जो पाषाण काल के लोग थे, मतलब पाषाण काल में जो लोग रहते थे उनका जीवन यापन का आधार कैसा था, मतलब वहाँ के लोग जो अपने आर्थिक स्थिति या फिर दिनचर्या में किस चीज़ का ज़्यादा उपयोग करते थे, कृषि करते थे या पशुपालन करते थे या फिर शिकार करते थे, इस चीज़ के बारे में हम लोग जानकारी करेंगे, प्राप्त करेंगे कि वहाँ के लोग क्या करते थे। सिंपल सी अगर अब आज हम लोग बात कर ले तो आज हम लोग कृषि प्रधान देश भी है, हम लोग हम लोग हैं भारत। उसी प्रकार क्या उस समय के लोग, पाषाण काल के लोग क्या कृषि करते थे या भी नहीं करते थे, इस चीज़ की हमें जानकारी लेनी है और आपको यहाँ से सवाल बनता है। दूसरा हमें जो जानकारी यहाँ से मिलती है उनके प्रमुख स्थल, बहुत सारे स्थल की खोज हुई थी और ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट सेक्शन है आपका। बहुत सारे स्थानों की खोज हुई बिहार की, आपकी अगर हम लोग बात करें एक इंपॉर्टेंट जो स्थल है चिरांद है, उसी उसी तरह यूपी के कोल्डिवा, वहाँ वहाँ के कुछ स्थल खोज हुई और उस स्थलों से हमें क्या क्या बहुत सारी इंपॉर्टेंट जानकारियाँ जो मिली है उसके बारे हमें यहाँ पे पढ़ना है, क्योंकि यहाँ से आपके सवाल पूछे जाते हैं। थर्ड क्वेश्चन मतलब थर्ड चीज़ जो हमें पढ़नी है यहाँ पे पाषाण काल में इन्वेंशन यानी कि खोज के बारे में कि क्या क्या चीज़ें की यहाँ पे खोज की गई थी। अगर हम लोग बात कर ले तो आग की आविष्कार भी यहीं पे हुई थी। दूसरी बात, आग का यूज़ करना भी इंसान ने इसी काल में सीखा था। दो तरह की क्वेश्चन बनेंगे, एक तो आग का आविष्कार कब हुआ, दूसरा सवाल आग की उपयोगिता करना इंसान ने कब सीखा। पहिया की खोज भी इसी काल में हुई है और बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे आई है, तो उसके बारे में हम लोग अध्ययन करेंगे। चौथा जो है हम लोग पढ़ेंगे ताम्र पाषाण काल यानी कि कैल्कोलिथिक या फिर चालकोलिथिक भी बहुत कोई बोलते हैं, तो it depends on your pronunciation. तो ताम्र पाषाण काल की संस्कृति कैसी थी, बहुत ही इंपॉर्टेंट, यहाँ के कम से कम चार इंपॉर्टेंट संस्कृति है जो आपके एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं पीसीएस रेंज तक के। और यहाँ तक कि अगर बात कर ले ntpc के, अगर आपने पेपर को सॉल्व किया होगा प्रीवियस ईयर में, तो एक जौरवे संस्कृति के क्वेश्चन आपके कई स्टेट में घूमते फिरे मिले होंगे, तो वो यहीं से क्वेश्चन बना था। तो चीज़ों को समझिएगा, इस चीज़ से आपको एक तो समझ में आ गया कि क्वेश्चन मतलब कि पाषाण काल में हम पढ़ेंगे क्या, लोगों का जीवन यापन किस तरह से था, वहाँ पे पाषाण काल में जो उत्खनन किए गए, ठीक है, जब उत्खनन का क्या अर्थ है, मतलब कि जब खुदाई की गई तो वहाँ से क्या-क्या अवशेष प्राप्त हुए और वो जो अवशेष प्राप्त हुए कौन से स्थल से प्राप्त हुए और जो जो स्थल प्राप्त हुए उस स्थल के नाम आपको जानना जरूरी है और वो स्थल का जो नाम होगा वो कौन से राज्य से बिलोंग करते, इस तरह से भी सवाल पूछे जाते हैं जब अच्छे एग्जामिनेशन में बैठोगे तब। और वहाँ से जो जानकारी प्राप्त हुई वो तो आपको पढ़ना ही है। उसी प्रकार क्या खोज हुई ये चीज़ हम पढ़ेंगे। और उसके बाद ताम्रपाषाण काल की संस्कृति, वहाँ की संस्कृति क्या थी, चार संस्कृति मिलेंगे उसको पढ़ेंगे और वहाँ की जो खासियत थी उस संस्कृति की उसके बारे में पढ़ेंगे। और दूसरी चीज़ यहाँ पे पहले बार धातु का इस्तेमाल करना मनुष्य ने सीख लिया था, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग पाषाण काल में ये पूरा का पूरा चीज़ बस इतना कुछ ही हम लोग पढ़ने वाले हैं।
अब हम बात करते हैं पाषाण काल के ऊपर में। तो हमने कहा कि मानव का जो डेवलपमेंट हुआ है काफ़ी धीरे, मतलब कि धीरे धीरे करते करते जो कि आज आप जैसे अपने आप को खुद को देखते हो तो हम लोग, हमारी जो तुलना की जाती है वानर से की जाती है। ऐसा इसलिए क्योंकि हम जो थे या फिर हमारी जो ढांचा थी जो वानरों से काफ़ी ज़्यादा मिलती, तो धीरे धीरे हम वानर से आज अपने आप को जो अब अपने खुद को देखते हो तो कितना परिवर्तन आपको देखने को मिलता है। तो आज अभी इतने परिवर्तन और कुछ हज़ार वर्षों के बाद फिर से और भी काफ़ी सारी परिवर्तन आ गए। अगर आपने अगर अपनी न्यूज़ भी देखा होगा या फिर कई लोगों के साइंटिस्ट के स्टेटमेंट भी आई हुई है कि आपका जो देखिए पहले क्या थी, पूंछ थी, वो अचानक से वो ये सारी चीज़ें क्या थी, वो ऐसे ऑर्गन ऐसे अंग थी जिसका कोई इस्तेमाल नहीं था हमारे बॉडी में, वेस्टिजियल ऑर्गन जिसे कहते हैं। तो ये धीरे धीरे क्या हुई, लुप्त होती चली गई। तो आज आपको जो होता है जब बैक साइड पीठ के जस्ट नीचे के सेक्शन में जब आप देखोगे तो वहाँ पे कोई भी पूंछ वाला ऐसा सेक्शन अभी देखने को नहीं मिलता। लेकिन जब पहले के आदि मानव जब जाओगे पीछे तो वहाँ पे लोगों के थी। तो इस तरह से डेवलपमेंट होते होते अभी देखिए आप देख रहे हो कि पूंछ गायब हो गया। फिर और भी ज़्यादा डेवलपमेंट हुआ तो आप देखते हो खुद को क्या, आपकी जो कान थी, कान का शेप पहले अभी जो आप देख रहे हो इस तरह से कान का जो शेप है, ठीक है, तो ये भी एक वेस्टिजियल ऑर्गन, इसका कोई यूज़ नहीं है, ठीक है, याद रखना ये भी वेस्टिजियल ऑर्गन। पहले क्या थी, इसका शेप बहुत ही बड़ा हुआ करता था, लेकिन धीरे धीरे आप दे, देख रहे हो क्या कि इसकी शेप छोटी होती चली गई और कुछ हज़ार वर्षों के बाद ये लुप्त हो जाएगी। हमारे जब आप हम अपने आप को देखोगे तो ये चीज़ जो आपके कान के पास ये चीज़ नहीं दिखाई मिलेगी। तो ये काफ़ी हज़ार लाखों वर्षों के बाद है, तब हम एक दूसरे के क्या हो जाएंगे, काफ़ी फ्रेंडली हो जाते हैं, तो हमें कोई अलग चीज़ें नहीं देखने के कि यार इसका कान छोटा उसका बड़ा या इस तरह से चीज़ें, क्योंकि हर लोगों की वही सिमिलरिटी देखने को मिलती है। तो इस तरह से डेवलपमेंट की बातें हमने सीखी अभी। तो पाषाण काल में हमें इस इसकी बात इसलिए की क्योंकि जब हम पाषाण काल में पढ़ेंगे तो तीन काल के बारे में पढ़ रहे होते हैं, पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल और नव पाषाण काल। तो यहाँ से ही इस तरह से जो होता है मानव का विकास का डेवलपमेंट देखने को मिलता है। यहाँ से थोड़ी सी जैसे कि आप एडवांस वर्जन एंड्रॉयड की बात कर लो तो यहाँ पे सिंपल सा एंड, एड, जो एंड्रॉयड का वर्जन था थोड़ा सा हाई हो गया और थोड़ी सी और हाई हुई, मतलब मानव का विकास होते चला गया इस काल के क्रमबद्ध। तो जो यहाँ आपको लिखा हुआ है, मानव अभी अपने जीवन काल में केवल पत्थरों का इस्तेमाल करते थे। सबसे पहले अगर पूछा जाएगा कि मानव ने कौन से पदार्थ की इस्तेमाल की है तो पत्थर, ठीक है, याद रखिएगा मैंने कहा पदार्थ का इस्तेमाल किया तो वो कौन सा पदार्थ है, पत्थर। अभी के काल के जो लोग हम लोग बात करें पाषाण काल में, तो अभी जो लोग हैं वो क्या इस्तेमाल कर रहे हैं, केवल पत्थर, कोई भी लोहा, कोई भी तांबा, कोई भी चांदी, इस सारी चीज़ों को नहीं सोचना है। देखिए चीज़ें जो इनका जो मेन जो जीवन का स्रोत था, जीवन यापन का स्रोत था, सबसे अधिक जो जीवन यापन में ये लोग इस्तेमाल कर रहे थे पत्थरों को इस्तेमाल कर रहे थे, इसलिए इसे कहा जाता है पत्थरों का युग। ऐसी बात नहीं है कि यहाँ पे तांबा नहीं होगी या फिर यहाँ पे चांदी नहीं होगी, थोड़ी बहुत होगी तो होगी, लेकिन अभी लोगों को इसका इतना ज्ञान नहीं था या फिर लोग इसके अभी इस्तेमाल नहीं कर रहे होंगे या कर भी रहे होंगे तो बहुत कम जगहों पर इसके इस्तेमाल। जैसे कि आज हम खुद की बात कर ले तो हम लोग में के आज के युग में क्या है कि बहुत सारे क्या सोना नहीं है तो बहुत है, लेकिन क्या हर लोगों के पास सोना नहीं है, मतलब इसलिए हम लोग इसे जो अभी के प्रेजेंट एज को क्या बोलते हैं, लोह युग, क्योंकि हर लोगों के जीवन यापन में इसका काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और काफ़ी ज़्यादा उपयोगिता हम लोग इसमें लेते हैं, इसलिए लोह युग है। उसी प्रकार इस काल के लोगों को क्या था, सबसे ज़्यादा क्या इस्तेमाल करते थे, पत्थरों का इस्तेमाल करते थे। हर उनके जीवन यापन में हर जगहों में इसका उपयोग देखने को मिलता था। और जो पत्थर का ये इस्तेमाल करते थे उन पत्थरों का आकार बहुत ही बड़ा था। स्टार्टिंग पीरियड की बात कर रहे हैं हम, बहुत हज़ार वर्षों पूर्व की बात कर रहे हैं, तो उस समय जो पत्थरों का जो साइज़ था काफ़ी बड़े-बड़े पत्थर हुआ करते थे। उनका इस्तेमाल करके ये अपने जीवन यापन का कार्य करते थे। ये सारी चीज़ें मैं बताऊंगा किस तरह से वो क्या करते थे। और इस सभी कार्यों में पत्थरों के अधिक उपयोगिता के कारण इससे क्या कहा गया, पत्थर युग कहा गया। तो पहला सवाल आपका बनता है कि पाषाण काल का संबंध है या फिर पहला पदार्थ मानव ने इस्तेमाल किया किसका, तो पत्थर का। पूरी की पूरी तरह मानव, आप खुद ही सो सोचो जहाँ पे केवल पत्थरों का इस्तेमाल कर रहा मानव। अभी मानव के अंदर इतनी कोई भी ज्ञान की बातें, कोई भी पढ़ाई लिखाई, ये सारी चीज़ें, कुछ भी चीज़ें अभी नहीं आई हुई है। ना कोई धर्म की बातें यहाँ पे लोग कर रहे होते हैं, ना तो पूजा पाठ, इस तरह से मंदिर जाना, वहाँ ये अलना फलना, कुछ भी ठिकाना कुछ भी नहीं हो रहा। केवल मानव अभी बस इतना समझना है कि केवल ये केवल पूरी की तरह पूरी की पूरी तरह किसके ऊपर डिपेंडेंट है, शिकार के ऊपर। ये शिकार करते हैं और शिकार करके ही उनको मार करके ही अपने भोजन ग्रहण करते हैं, और या फिर फलों के ऊपर डिपेंडेंट है। मतलब दो तरह से इनका जो भोजन का जो सोर्स है, एक तो शिकार करके, और शिकार जो करते थे उसमें जो औजार होते वो किसके बने होते थे, तो पत्थर के बने होते, क्योंकि मैंने अभी बताया कि ये पाषाण काल है। तो इसी तरह से आपने देखा कि भोजन का सोर्स क्या हो गया, शिकार करके या फिर फल फूलों को। इनका कोई स्थानीय निवास नहीं है अभी, कहीं ऐसा नहीं है कि आपको यहाँ पे कहीं गांव मिल गया, पूरा एक बड़ा सा एरिया गांव है, लोग यहाँ रह रहे हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। बस यहाँ सिंपल सी है इनका, छोटे छोटे अगर बस्तियाँ मिल गई दो चार लोगों की, फिर से यहाँ दो चार लोग, कुछ कुछ चीज़ें कबीले टाइप के मिल गई तो मिल गया, ऐसा कुछ नहीं है इनका कंसेप्ट। कोई भी धर्म आराधना वगैरह ये सब कुछ चीज़ें यहाँ पे अभी नहीं है। लेकिन यही चीज़ें जब मैंने अभी बताया कि जो चीज़ें नहीं है, लेकिन फिर धीरे धीरे चलते चलते जो है ये चीज़ें का क्या होता है, डेवलपमेंट आपको देखने को मिलता है। और उसी प्रकार अगर हम बात कर ले तो औजार जो आपका जो पाषाण काल का जो तीन भाग में डिवाइड किया गया है या फिर जो डेवलपमेंट देखने को मिली है, वो डेवलपमेंट का जो आधार होता है, जो या फिर पाषाण काल को जो डिवाइड किया गया तीन में, पूरा पाषाण काल जिसे इंग्लिश में कहते हैं पेलियोलिथिक एज, मध्य पाषाण काल मेसोलिथिक एज, और एक होता है नव पाषाण काल नियोलिथिक एज। अब ये जो डिवीज़न किया गया है पाषाण काल को तीन भाग में, कैसे किया गया, औजार के आकार के आधार पर, ठीक है। औजार की जो आकार थी, इसको समझना अभी समझाता हूँ, इस आकार की यानी कि जो औजार यूज़ करते थे इस काल के पाषाण काल के लोग, सबसे पहले इन्होंने देखा क्या, देखिए बहुत सारे इतिहासकार थे, जब उन्होंने वहाँ पे उत्खनन हुआ, वहाँ पे जब चीज़ें मिली तो देखे कि इस काल में जो लोग इस्तेमाल कर रहे थे औजार, बहुत बड़े-बड़े पत्थरों का इस्तेमाल कर रहे थे।
लेकिन जैसे ही कुछ समय के बाद इनको देखने को मिलता है कि इस काल में लोग अधिकतर मैक्सिमम क्या कर रहे थे, जो पत्थरों का जो यूज़ कर रहे थे, थोड़ी नुकीली और छोटी छोटी पत्थरों का इस्तेमाल करने लगे थे। जो साइज़ था पत्थर का छोटा छोटा अब इन्होंने कर लिया था, यहाँ पे बड़े बड़े पत्थरों का इस्तेमाल हो रहा था। और अगर नवपाषाण काल में बात करें तो यहाँ पे पत्थरों का साइज़ जो था छोटा तो था, साथ में साथ धारदार, मतलब उसमें धार दे दी गई थी पशुओं को मारने के लिए, ताकि ईजिली, क्योंकि देखिए डेवलपमेंट आप देख रहे होगे धीरे धीरे मनुष्य को ज्ञान भी होते जा रहा है, तो पत्थरों का आकार भी देखिए छोटा छोटा होते जा रहा। तो इसी प्रकार बोला गया, इसी कारण औजार की जो आकार थी, आप इसके औजार क्या चीज़ थी, पत्थरों के औजार थी, का इसका आकार के अकॉर्डिंग इस काल में बहुत बड़े, इस काल में थोड़े से छोटे, और इस काल में छोटे तो हुए, साथ में साथ थोड़ी नोकीले हो गए और उसमें थोड़ी पॉलिश भी कर दी गई थी। इस प्रकार इसके अकॉर्डिंग इन्होंने तीन काल में डिवीज़न किया। और कुछ कारण ये जो इनका डिवीज़न का ऋतु परिवर्तन यानी जलवायु परिवर्तन, इस काल में तो काफ़ी टेम्परेचर सही थे, लेकिन अचानक इस काल में देखा जाता है कि टेम्परेचर काफ़ी कम हो जाते हैं और जिसके कारण इसमें चेंजेस आती है, और इस काल में काफ़ी ज़्यादा टेम्परेचर हाई यानी कि गर्मी काफ़ी आ जाते हैं। तो मतलब सिंपल सी बात है, जलवायु के कारण भी लोगों में काफ़ी ज़्यादा डेवलपमेंट का एक ये रहा है, आधार रहा है या फिर रोल रहा है। क्योंकि अगर सिंपल सी बात है, अगर ठंड के मौसम आ जाए तो आप खुद ऐसी चीज़ें खोजोगे कि जहाँ से आपको ठंड यानी कि हवाएँ आप आपके बॉडी को स्पर्श ना कर सके। तो कुछ चीज़ें कपड़े का माइंड सेटअप होने लगा, या फिर कपड़े में ये लोग क्या यूज़ कर रहे होते, तो पहले कोई भी कपड़े नहीं हुआ करते थे, नंगे बदन, या फिर ज़्यादा से ज़्यादा हुआ तो पत्तों का इस्तेमाल करते थे, या फिर जो जानवरों के छाल हुआ करते तो उन्हीं को ही ओढ़ते थे। फिर धीरे धीरे और गजब गर्मी आई तो इनका कंसेप्ट आया, पानी वगैरह का कंसेप्ट आया, वृक्ष लगाने का कंसेप्ट, इस तरह से चीज़ें की जो डेवलपमेंट। तो ये जो तीन काल में डिवीज़न किया गया पाषाण काल का, एक तो जलवायु में परिवर्तन जो इनको देखने को मिला, और दूसरा जो है औजार में जो आकार चेंजेस देखने को मिली, इसके कारण इसके कारण इसके आधार पर तीन बनाया इन्होंने, पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल और नव पाषाण काल। अब पूरा पाषाण काल में भी तीन काल की चर्चा की गई है, और ये तीनों काल का जो जो विभाजन किया गया, निम्न पूरा पाषाण काल, मध्य पूरा पाषाण काल और उच्च पूरा पाषाण काल, ये भी जो विभाजन किया गया है औजारों जो जो बनाए जाते थे पत्थर, वो पत्थर किसके होते तो उसके अकॉर्डिंग अगर इस काल की बात करें तो आपके सवाल पूछे जाते हैं कि कौन जो पत्थर थे, जो पत्थर से औजार बनते तो वो किसके थे, तो क्वार्टजाइट के पत्थर थे। मध्य पूरा पाषाण काल में जो औजार बनते थे वो पत्थर क्या चीज़ के थे, तो वो थे जेस्पर के, चट के, फ्लिंट के। ये सारी चीज़ अभी लिखी हुई मिलेगी, टेंशन नहीं लेना। और अगर हम उच्च पूरा पाषाण काल की बात करें तो इस काल में जो औजार थे पत्थर के वो किसके थे, तो ब्लेड, एक तो ब्लेड आकार के पत्थर की साइज की थी, ठीक है। मतलब यहाँ पे ब्लेड जैसे देखते हो ना, दोनों तरफ धार, उस तरह के पत्थर का यहाँ पे एक फ्लक तरह के साइज, फ्लक बोले तो फ्लक याद रखना, ये वर्ड बहुत ही इंपॉर्टेंट अभी आगे मिलेगी। इस तरह से पत्थर को फैला दिया जाता था और इधर भी धार दे दिया जाता था और इधर भी धार दिया जाता था। तो उच्च पूरा पाषाण काल में ये सारी चीज़ें देखने को मिलती है।
ठीक है। तो ये सिंपल सी बातें हैं। तो यहीं से आपका जो है अब सवाल पूरा का पूरा पाषाण काल पढ़ना है कि यहाँ से आपने क्या खोजा, कौन सा स्थल मिला, किस तरह के औजार थे, लोगों का जीवन यापन कैसा था, आग की खोज कहाँ हुई, कृषि कहाँ हुई, या फिर अस्थायी जीवन का विकास कब हुआ, तांबे की खोज, पहली धातु की खोज कब हुई, या इस काल में क्या क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें घटना घटी, ये सारी चीज़ें अब इतना ही आपको पढ़ना, इसलिए इतना यहाँ पर इंपॉर्टेंट थोड़ा सा टाइम दिया मैंने। जैसे कि ये एरो आपको क्या बता रही है, जैसे कि इस एरो का अर्थ ये है कि पाषाण काल से लेकर नवपाषाण काल तक की बातें। इससे इंसान जो है एडवांस, यहाँ से जो है इंसान यानी कि पाषाण, पूरा पाषाण काल से नव पाषाण काल, ठीक है, ये बात है, पूरा पाषाण काल से लेकर के नव पाषाण काल तक इंसान जो होता है धीरे धीरे एडवांस होते जाएगा। आपको देखने को मिलेगा इस टॉपिक में कि धीरे धीरे इंसान जो है एडवांस होते जाएगा, औजारों को भी एडवांस बनाया जाएगा, थोड़ी सी उनकी शेप साइज चेंज देखने को मिलेगी, नोकीली धार पॉलिश देखने को मिलेगी। अभी जीवन जो था इनका घुमंतु जीवन था, कोई एक जगह स्टैब्लिश नहीं थे, कोई भी अस्थायी जीवन नहीं था, लेकिन धीरे धीरे लोग जो होंगे अस्थायी जीवन यापन करना स्टार्ट कर देंगे। यहाँ पहुँचते पहुँचते अपना एक जो छोटी सी बस्तियाँ बनना या गांव तरह की चीज़ें देखने को यहाँ पे मिल जाएगी। कोई शहर का डेवलपमेंट अभी नहीं देखने को मिलेगा, लेकिन अस्थायी जीवन का कंसेप्ट आ जाए कि हाँ हमें एक जगह अस्थायी करना है। और उसके बाद जो खाने का इनका भी टेस्ट चेंज होगा। देखिए खाने का टेस्ट चेंज होगा, मतलब कि पहले जो शिकार करके केवल जानवरों को खाते थे, धीरे धीरे इनके कंसेप्ट चेंज होते चले जाएंगे, खेती करने का कंसेप्ट आ जाएगा लास्ट तक यहाँ पे नौ पाषाण काल के लोगों तक में यहाँ पे। और कृषि के आधार पे फिर जो सब्जियाँ उगेगी वो उनका खाना फिर इनका मेन आहार बन जाता है। हालांकि शिकार करके भी खाते हैं, लेकिन देख रहे हो कि एडवांस यानी कि जो उनके अंदर डेवलपमेंट होने को देखना, पत्थर का साइज भी आपको क्या होता है छोटा देखने को मिलता। इस तरह से चीज़ें आपको यहाँ पे पढ़नी है और बहुत ही सरल भाषा में सारी चीज़ें समझाने की कोशिश की और अभी हम लोग आगे पढ़ते हैं, ठीक है। तो ये हमने देख लिया कि क्या क्या हमें पढ़ना था। अब नेक्स्ट हमारा जो पहला टॉपिक जो आता है पूर्व पाषाण काल। पूर्व पाषाण काल मतलब कि हम ये पढ़ने जा रहे हैं, यानी कि ये पूरा पाषाण काल में, पूर्व पाषाण काल में यानी कि निम्न निम्न पूरा पाषाण काल को हम लोग बोलते हैं पूरा पाषाण काल, ठीक है ना। तो इसका कंफ्यूज नहीं होना, इसका मतलब यही है पूर्व पाषाण काल मतलब क्या है कि निम्न पूरा पाषाण। इस काल को अभी हम लोग पढ़ेंगे, उसके बाद मध्य पूरा पाषाण, उसके बाद उच्च पूरा पाषाण काल पढ़ेंगे। इस तीनों को पढ़ने के बाद मतलब हमने ये पूरा पूरा पाषाण काल पढ़ लेंगे, उसके बाद हम लोग मध्य पाषाण पढ़ेंगे, उसके बाद नौ पाषाण काल पढ़ेंगे। तो कंफ्यूज नहीं होना क्योंकि मुझे ऊपर नीचे ताकि पेज को ना करना पड़े, इसलिए मैंने ये चीज़ बनाई है। तो सबसे पहला चीज़ हम लोग जानते हैं कि पूर्व पाषाण, पूर्व पूरा पाषाण यानी कि निम्न, जो मैंने लिखा है निम्न पूरा पाषाण काल में लोगों का क्या दिनचर्या थी, क्या चीज़ें, किस तरह से सारी चीज़ें और क्या क्या स्थल की खोज की गई, बहुत इंपॉर्टेंट। तो आप सब जैसे देख रहे होंगे क्या क्या इंपॉर्टेंट कौन कौन से पेपर में है, और इधर जो टिक आपको देखने को मिल रहा है ये सब छोटे छोटे एग्जाम, बात करें रेलवे हो गए, एसएससी हो गई, या स्टेट का एग्जामिनेशन है CGL, JSSC, CGL, इस तरह से बिहार CGL, एसआई का पेपर तो उनके लिए इंपॉर्टेंट है। तो पूछा जाएगा पूर्व पूरा पाषाण काल के जो लोग यूज़ कर रहे थे पत्थर, वो कौन से पत्थर थे, तो क्वार्ट्जाइट के पत्थर थे। अब ये सब देखिए क्वेश्चन हार्ड कैसे हो जाता है, स्टेटमेंट बेस्ड जब क्वेश्चन बनते हैं पीसीएस पे। हालांकि जब bpsc का पेपर दे रहे होते हैं, बीपी पीसीएस के पेपर दे रहे होते तो पूछा जाएगा कि पूर्व पाषाण काल संबंध रखता है। पहला तो एक मिनट अभी हम बताते हैं किस तरह से क्वेश्चन पूछा जाएगा। पहले बात कर लेते हैं कि यहाँ पे जो पत्थर इस्तेमाल किए गए तो कौन से पत्थर थे, क्वार्टजाइट के पत्थर इस्तेमाल किए जाते थे। दूसरा, यहाँ पे जो पत्थरों का साइज था तो आप देख रहे होंगे पूरा स्टार्टिंग का टाइम पीरियड के काल के लोग हैं ये, तो बड़े बड़े पत्थरों का उपयोग ये कर रहे होंगे। दूसरी बात, यहाँ पे काफ़ी महत्वपूर्ण स्थल स्थान खोज की गई है बागोर की, उसके बाद सौराष्ट्र की। अब क्वेश्चन कैसे पूछा जाएगा, बागोर का बागोर का संबंध है कौन से राज्य से, राजस्थान से। सौराष्ट्र का संबंध है गुजरात से, तो ये ntpc में पूछा जा चुका है सौराष्ट्र का। उसके बाद हम बात कर ले तो यहाँ के लोग जो डिपेंडेंट थे किसके ऊपर डिपेंडेंट थे, तो शिकार के ऊपर कम्प्लीटली डिपेंडेंट थे एवं खाद्य संग्राहक थे। मतलब कि शिकार जो करके लाते थे पशुओं को, उसको क्या करते थे, एक जगह संग्रह स्टोर करके रखते थे खाने के लिए। और अभी कोई बर्तन वगैरह का कोई कंसेप्ट नहीं है, याद रखना। धीरे धीरे बर्तन आएगी जब खेती आए, क्योंकि देखिए बर्तन आने का क्या, यहाँ पे सीधा मारा और उसको पका दिया, क्योंकि आग की खोज भी अभी आपको देखने को मिलेगी क्योंकि पत्थर है तो सीधा पका करके खा लिए। लेकिन धीरे धीरे जब खेती करना स्टार्ट होंगे, कृषि का कंसेप्ट आएगा, तो अब वहाँ पे क्या होगा, क्योंकि वहाँ पे खाना चावल कैसे पकेंगे, उसके लिए तो बर्तन चाहिए, तो मिट्टी का बर्तन का कंसेप्ट आएगा। तो आगे हम लोग बात करेंगे, ये सवाल ही पूछा जाता है ये किस काल में आया था। उसके बाद आग की जानकारी यहाँ मिली है। देखिए यहाँ पे लोगों को आग की जानकारी मिल जाती है, लेकिन इनका यूज़ कैसे करना अभी तक इनको पता नहीं चलता। तो याद रखना कि निम्न पूरा पाषाण काल में ही इनको जो है आग की जानकारी मिल जाती है। मृद भांड का विकास नहीं हुआ है अभी, कोई भी मृद भांड यानी कि मिट्टी का बर्तन जो मैंने बताया, मिट्टी का बर्तन अभी कोई भी यहाँ पे नहीं आया इस काल में। और पूछा जाएगा क्वेश्चन इस तरह से कि मृद भांड से आप समझते हैं क्या है, ये एक मिट्टी का बर्तन है। नेक्स्ट, ये बहुत कोई मिट्टी का प्रकार बता देते हैं कि ये लेटराइट मिट्टी, जलोढ़ मिट्टी, ऑप्शन भी इस तरह से मिलेगा आपको। दूसरी बात यह है, देखिए jpsc का अगर पेपर देने वाले या bpsc के लिए, तो मैंने उस चीज़ को भी अलग करके रख दिया है कि jpsc bpsc में यहाँ से श्योर शॉर्ट क्वेश्चन पूछेंगे, क्योंकि आपके राज्य की बात जब आती है तो दामोदर एवं स्वर्ण रेखा नदी की घाटियों से पूरा पाषाण काल के औजार प्राप्त हुए। तो पूछा जाएगा jpsc के पेपर में, खासकर जो भी पेपर होगा, कि कौन से स्थल में, ठीक है, या फिर कौन सी नदी के किनारे या फिर घाटी से हमें जो है पूरा पाषाण काल के प्रमाण मिले हैं या वहाँ के अवशेष मिले, तो स्वर्ण रेखा नदी तथा दामोदर, ठीक है, याद रखना। अभी कृषि का कोई कंसेप्ट नहीं है, कोई कृषि किसी चीज़ें खेती वगैरह अभी लोग नहीं कर रहे होते, तो कृषि का कोई ज्ञान नहीं था। और धार्मिक भावना का भी उदय नहीं हुआ, कोई भी धार्मिक, कोई भी मूर्ति पूजा या किसी तरह का कंसेप्ट अभी धार्मिक भावना की यहाँ पे नहीं आई है। तो देखिए पूर्व पाषाण काल से आपको समझ गए, तो क्वेश्चन बहुत ही अच्छा पूछा जाएगा। पूछा जाएगा जब हाई लेवल का एग्जाम दे रहे होंगे, पूछा जाएगा कि पूर्व पाषाण काल का संबंध है क्वार्टजाइट पत्थर से, इस काल में बड़े बड़े पत्थरों का उपयोग किया जाता था, प्रमुख स्थल खोजे गए थे बागोर या फिर सौराष्ट्र दे दिया रहेगा। और इस काल के लोग जो थे कृषि के ऊपर डिपेंडेंट थे, तो कृषि के ऊपर क्या थे, डिपेंडेंट थे नहीं थे, इनका ये क्या चीज़ है, शिकार के ऊपर डिपेंड हो, ये तीनों जो है इनके सही हो जाएंगे। लेकिन यही एग्जाम जब ईजी दे रहे होंगे तो आपसे सिंपल सा क्वेश्चन आपका पूछा जाएगा कि पूर्व पाषाण काल के लोग या फिर निम्न पूर्व पूरा पाषाण काल के लोग जो डिपेंडेंट थे किसके ऊपर, शिकार के ऊपर डिपेंडेंट थे। आग की जानकारी यहाँ पे खोजी ली गई थी, ठीक है, आग की खोज हो गई थी, तो कौन से काल में हुई थी, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये आपका, तो इसी काल में हुआ था। लेकिन आग की उपयोगिता जब पूछा जाएगा तो वो नौ पाषाण काल में आएगा। अभी आगे यानी कि यहाँ पे जो आप अपने सिंपल से अगर हम लोग बात कर लें यहाँ पे हमने क्या क्या इंपॉर्टेंट पढ़ा, पहले हमने क्या पढ़ा, क्वार्टजाइट पत्थर यहाँ पे यूज इस्तेमाल किया जा रहा था। दूसरा हमने क्या पढ़ा कि जो पत्थर यूज़ किए जा रहे थे बड़े बड़े आकार के पत्थर थे। तीसरा हमने एक दो इंपॉर्टेंट स्थल के बारे में पढ़ा, बागोर जो कहाँ है राजस्थान में, और एक हमने क्या पढ़ा सौराष्ट्र जो कहाँ है गुजरात में। यहाँ के लोग क्या चीज़ के ऊपर डिपेंडेंट कर रहे थे, तो शिकार के ऊपर डिपेंडेंट थे। और क्या कर रहे थे, शिकार करके उसे क्या करे, संग्रह कर, यानी कि खाद्य संग्राहक थे एक तरह से। अभी उत्पादक नहीं, ये अभी उत्पादन नहीं करने लगे, अचानक से एक बार एक समय आएगा जब आपको दिखेगा कि मानव उत्पादन करने लगा, मतलब खेती करने लगा, तो वो कंसेप्ट नव पाषाण काल की यहाँ की बात होगी। तो अभी और इसमें हमने क्या पढ़ा कि कोई मिट्टी के बर्तन की कंसेप्ट नहीं थी। और एक चीज़ हमने पढ़ा कि स्वर्ण रेखा नदी तथा दामोदर के पास में जो है पूर्व यानी कि निम्न पूरा पाषाण काल के क्या मिले हमें, प्रमाण मिले या फिर कुछ अवशेष मिले हैं, ठीक है। और धार्मिक भावना ये सब की अभी कोई भी चीज़ की बातें यहाँ पे अभी नहीं हुई है। नेक्स्ट जो काल हमारा आएगा, नेक्स्ट काल जो होगा मध्य पूरा पाषाण काल। मध्य पूरा पाषाण काल में अभी इस काल में हम लोग पढ़ने पढ़ेंगे कि लोगों के बारे में कि लोगों का क्या क्या चीज़ है जो अभी हमने निम्न पूरा पाषाण काल में उसमें यहाँ पढ़ेंगे, आपको यहाँ पे कुछ चीज़ें चेंज देखने को मिलेगी। तो यहाँ पे जो देखने को मिलता है कि तापमान में काफ़ी कमी देखने को मिलता है, थोड़ी सी टेम्परेचर काफ़ी लो हो जाती है। और जो लोग इस्तेमाल कर रहे थे क्वार्टजाइट के पत्थर, अब इनके स्थान पर जो यूज़ करने लगते हैं जेस्पर, चट, फ्लिंट पत्थर जो है ये लोग उपयोग में लाने लगते हैं। तो आपको ये पहला बदलाव देखने को मिला, जेस्पर, चट और फ्लिंट के पत्थर इन्होंने उपयोग में लाए। इस काल में जो है उद्योग के साक्ष्य मिलते हैं। तो पूछा जाएगा किस काल में उद्योग का साक्ष्य मिला। अब उद्योग अभी की तरह के उद्योग कारखाने के बाद सोचना कि टाटा मोटर वगैरह की बातें सोचने लगना, मारुति सुजुकी, उस तरह के उद्योग नहीं, छोटे छोटे उद्योग थे जहाँ पे क्या कर रहे थे कि औजार बनाए जा रहे थे। कौन किससे औजार बनाए जा रहे थे, पत्थरों से औजार बनाए जा रहे थे, ठीक है। कहीं पे कुछ पत्थरों को तोड़ करके छोटी छोटी शेप में लाने की कोशिश की जा रही हो रही हो गई होगी, या फिर उन्हें धार बनाने की कोशिश की जा रही होती। सिंपल सी बात है, उद्योग के साक्ष्य मिले हैं। अच्छा लेवल, अच्छे लेवल का एग्जामिनेशन यहाँ से क्वेश्चन बनेंगे। और पूछा जाएगा मुख्य औजार जो थी इस काल की फलक थी, और इस काल को ही हम लोग इस काल मतलब बहुत अधिक तरह के फलक की इस औजार मिली है इस काल में, इसलिए इसे हमें क्या नाम दिया, फलक संस्कृति भी नाम दे दिया है। तो याद रखना मध्य पूरा पाषाण काल को हम और किस नाम से जानते हैं, तो फलक संस्कृति के नाम से भी जानते हैं। और क्यों, क्योंकि फलक की औजार बहुत अधिक इस काल में मिली है, ठीक है, इस चीज़ को याद रखना है। और नेक्स्ट bpsc jpsc का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि बिहार में सिंहभूमि तथा पलामू जिला में इस काल के उपकरण प्राप्त हुए हैं। तो पूछा जाएगा मध्य पूरा पाषाण काल के अवशेष मिले हैं या प्रमाण मिले कहाँ, तो पलामू जिला और बिहार के सिंहभूम में। अब थर्ड हम लोग बात करते हैं उच्च पूरा पाषाण काल की। तो इसमें तापमान काफ़ी अधिक बढ़ी, यानी कि गर्मी काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है, तो जिसमें लोगों में थोड़ी सी चेंजेस देखने को मिलेगी। उसके बाद यहाँ पे पत्थरों का जो जो था, अभी हमने जैसे बात किया क्या क्या किया कि पहले क्वार्टजाइट पत्थर, तो उसके बाद जेस्पर चट फ्लिंट आया, और उसके बाद जो है अभी ये लोग ब्लेड आकार की औजार बनाए।
मतलब दोनों तरफ धार दिए और थोड़ा सा इस तरह से फैला दिए, इसी को हम लोग फलक नाम कहते हैं। फैला देने को ही फलक बोलते हैं। तो फलक संस्कृति आपको याद है, अभी मैंने बताया मध्य पूरा पाषाण काल को कहते हैं, क्योंकि फलक आकार के साइज के औजार बहुत अधिक मिले हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट सवाल यहाँ से कि एमपी के भीमबेटका से अधिक चित्रकला का प्रमाण मिला है मध्य प्रदेश के भीमबेटका से, जहाँ से इस चित्रकला जो लोग, अब चित्रकला की बात, अब ऐसी चित्रकला नहीं मिलेगी जैसे कि आज तरह आज की चित्रकलाएं थी। पहली चित्रकलाएं पत्थरों से तोड़ तोड़ के बनाई गई चित्र गुफाओं में मिली है और इन चित्रकला से ही हमें जानकारी मिलती है कि मानव के क्या क्रियाकलाप थे, क्या भोजन के सोर्स थे, किस तरह से शिकार करते थे, कौन जानवर के अधिक शिकार करते थे, क्योंकि उन जानवरों को चित्रकारी मिलते थे, गाय की मिली है, भैंस की मिली है, तो इससे हमें पता चलता था कि इनका ये शिकार करते थे। कोई भी जैसे कि अगर हम लोग बात करेंगे इनकी जो दिनचर्या थी, आ, कोई मनुष्य की अगर शेप की बने हुए तो इनसे पता चलता था कि इनके ऊपर कोई वस्त्र नहीं मिलते, तो ये अभी कोई वस्त्रों से ज़्यादा ये इनका फ्रेंडली नहीं था। तो इन सारे चित्रकारी कला कला से ही हमें क्या है सारी चीज़ें की जानकारी मिलती है। और ये पूछा जाएगा कहाँ पे, तो एमपी के भीमबेटका से पूछा गया क्वेश्चन है मेरे भाई, ntpc में पूछा गया है और बहुत सारे एग्जामिनेशन, हर एक एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट, पीसीएस से लेकर के ग्रुप डी की सिंपल सी बात। तो कहाँ पे भीमबेटका, तो मध्य प्रदेश में, ये भी याद रखना। चित्रकला का प्रमाण कहाँ मिला, तो एमपी एमपी के भीमबेटका से। चित्रों में सबसे अधिक कौन सा रंग का प्रयोग किया गया, अब ये हो जाता है हाई रेंज का कोई इजी क्वेश्चन हो गया। भीमबेटका में मिला चित्रकला, कौन सी रंगों का चित्रकारी में सबसे ज़्यादा, तो लाल, हरा, सफ़ेद, पीले रंग की। अब कोई भी एक में से दो, इन चारों में से कोई भी एक ऑप्शन मिल सकता है या दो मिल सकता है, तो याद रखना लाल, हरा, सफ़ेद और पीले रंग की अधिक यूज देखने को मिली है। तो ये हमारा जो है तीनों काल कंप्लीट हो गया है, ठीक है। तीनों काल यानी कि हमारा पूरा पाषाण काल पूरा का पूरा कंप्लीट है, पूरा पाषाण काल ये हमारा पूरा का पूरा कंप्लीट हो गया। अब हम बात करेंगे मध्य पाषाण काल की, ठीक है। मध्य पाषाण काल की अगर हम लोग बात कर रहे हैं तो इसमें भी हम लोग बात बात करेंगे कि किस तरह से लोगों में डेवलपमेंट में आई, कौन सी स्थल, क्या चीज़ें खोजी गई, उसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो इस काल में जो औजार मिले हैं छोटे छोटे पत्थरों से बने हैं और सबसे इंपॉर्टेंट माइक्रोलिथिक, ये वर्ड याद रखना। माइक्रोलिथिक मतलब ये होता है कि सूक्ष्म आकार के आ, कोई भी ऑब्जेक्ट, यानी कि सूक्ष्म आकार के यहाँ पे औजार मिले, इसलिए इसे माइक्रोलिथिक या फिर सूक्ष्म पाषाण युग भी कहते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट देखिए ऑल एग्जामिनेशन के लिए, पीसीएस से लेकर के ग्रुप डी तक। इस काल में जो औजार मिले छोटे छोटे पत्थरों से बने हैं और इसलिए इसे क्या कहा गया, माइक्रोलिथिक। तो पूछा जाएगा माइक्रोलिथिक जो सूक्ष्म आकार के पत्थर मिले कौन से काल में, तो मध्य पाषाण काल में मिले हैं। एक चीज आपको देखने को मिलेगा, पूछा जाएगा चाक का अर्थ क्या होता है, तो मिट्टी का बर्तन। मृदभांड का भी वही है और चाक का भी अर्थ यही होता है, इसको याद रखना है। डायरेक्ट पूछा जाता है चाक का अर्थ, चाक के इसका तात्पर्य किससे, तो मिट्टी के बर्तन से। तो चौक वगैरह लोग समझ लेते हैं यहाँ पे। नेक्स्ट दो प्रमुख स्थल को आपको याद रखना है। बागोर कहाँ पे है, राजस्थान में। भारत का सबसे बड़ा मध्य पाषाण काल का स्तर रहा, यानी कि मध्य पाषाण काल का सबसे बड़ा स्थल कौन है, तो बागोर, और वो कहाँ है, तो राजस्थान में। पीसीएस रेंज का ये सारा सवाल है।
तो यानी कि सिंपल सा कंसेप्ट यहाँ बताना चाह रहा है कि राजस्थान में बागोर एक इलाका है या फिर जिला होगा या कुछ भी होगा, वहाँ पे क्या है कि भारत में सबसे बड़ा मध्य पाषाण काल का क्या मिला, स्थल मिला। मतलब जब उत्खनन किया गया था, जब वहाँ के लोगों के द्वारा, जब देखिए ये सारी चीज़ें जानकारी कैसे मिली उत्खनन के द्वारा, आप सबको मैंने पहले ही बताया, उत्खनन किया गया तब पता चला कि बागोर राजस्थान में भारत का सबसे बड़ा मध्य पाषाण काल का स्थल रहा है। मतलब कि बहुत ज़्यादा भाग में यहाँ पे लोगों रहे होंगे, बहुत सारी चीज़ें यहाँ से इनको अवशेष प्राप्त हुएंगे इसी कारण। इस काल में और दो महत्वपूर्ण स्थल है, एक तो आपका लंघनाज जो आपका गुजरात में है, पूछा जाएगा लंघनाज कहाँ, तो गुजरात में है। और यहाँ से क्या मिले, चौदह मानव के कंकाल मिले हैं, याद रखना चौदह मानव के कंकाल कहाँ से मिले, लंघनाज गुजरात, प्रीवियस ईयर में पूछा जा चुका है ये सवाल। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट, सराय नहर राय यूपी में है, पूछा जाएगा कहाँ पे, तो सराय नहर राय जो है यूपी में है। और स्तंभ गर्त के प्रमाण मिल रहे हैं, यानी कि खड़े खड़े स्तंभ मिले हैं। देखिए फर्श पे जो है खड़े खड़े स्तंभ मिले, उसे हम कहते हैं स्तंभ गर्त। तो ये कहाँ से मिले थे, तो यूपी के सराय नहर राय से मिले हैं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट जो है महदहा यूपी से हड्डियों के अनेक, देखिए महदहा, पहला तो सवाल यही पूछा जाए कि महदहा कहाँ पे है, तो यूपी में है। और जो पूछा जाता है सवाल कि हड्डियों के, हड्डियों से बने उपकरण, ठीक है, हड्डियों से जो बने उपकरण थे या आभूषण थे वो कहाँ से प्राप्त हुए थे सबसे अधिक, तो महदहा से यूपी से प्राप्त हुए थे, ठीक है, याद रखना है। इस तरह के सवाल आपके पूछे गए हैं, जब आप प्रैक्टिस शीट भी बनाओगे तो आपको मिलेंगे। और नेक्स्ट वीडियो में मैं पूरा का पूरा क्वेश्चन, पचास क्वेश्चन इसके ऊपर मैं करा दूंगा, सारी की सारी चीज़ें आज की चीज़ें मैं वहाँ पर रिवीजन भी करा दूंगा। नेक्स्ट पॉइंट है, मनुष्य अभी भी किसके ऊपर निर्भर थे, तो शिकार के ऊपर ही निर्भर थे। मनुष्य अभी भी किसके ऊपर निर्भर थे, शिकार के ऊपर निर्भर थे। देखिए याद रखना, अभी भी कहाँ पे मनुष्य किसके ऊपर डिपेंड है, तो शिकार के ऊपर डिपेंड है। लेकिन एक चीज़ याद रखना है कि पशुओं से इसकी परिचय अधिक होने लगी थी, मतलब कि ये क्या हो गए थे, फ्रेंडली इन नेचर हो रहे थे और पशुओं का पालन शुरू कर दिए थे। पशु का पालन शुरू किए थे, लेकिन पाल क्यों रहे थे, वो उनको मारने के लिए पाल रहे थे। जब उनको जरूरत हो तो उनको पाल रहे हैं तो हम मार देंगे, लेकिन अभी पूरी की तरह पूरे क्या डिपेंडेंट शिकार के ऊपर। ऐसा नहीं है कि अब वो पशुपालन करना स्टार्ट कर दिए थे, लेकिन पशुपालन शुरू हो गया था। कब हुआ था पशुपालन शुरू, पूछा जाएगा तो मध्य पाषाण काल में पशुपालन शुरू किया गया, ठीक है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, और सबसे पहला जो पशु पाल किया पाला गया था किसे, तो कुत्ता का कुत्ता का पाला गया था। और इस चीज़ का प्रमाण जो मिला है कि मनुष्य ने पशुपालन शुरू किया है और कुत्ता कोई पालतू पशु बनाया था पहला, ये प्रमाण कहाँ से मिला, एमपी के आदमगढ़ और बागोड़, यानी बागोड़ कहाँ है, राजस्थान से पशुपालन की बात पता चली है, ठीक है। जब उत्खनन किया गया तब पता चला कि लोग यहाँ क्या कर रहे थे, पशुपालन कर रहे थे, और पशुपालन में भी किसको पाल रहे थे, तो कुत्ते को पाल रहे थे। ये बात पता चली मध्य पाषाण काल में, कहाँ से, एमपी के आदमगढ़ और बागोड़ से, राजस्थान के बागोड़ से, ठीक। अब लास्ट हमारा काल जो आ रहा है नव पाषाण काल, और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आपको यहाँ पे क्या देखने पर मिली कि जो हमने पूरा पाषाण काल में पढ़ा, अभी इससे पहले के काल में यहाँ पे लोग क्या कर रहे थे, शिकार कर रहे थे, पूरी की पूरी तरह से डिपेंडेंट थे। लेकिन मध्य पाषाण काल में क्या हुआ कि अब ये जो थे कृषि करना स्टार्ट हो गए थे, कृषि करना इन्होंने शुरू कर दिया था, ठीक है, ये चीज़ तो क्लियर है।
अंतिम काल हमारा आएगा नव पाषाण काल, जिसमें आप देखे हो कि लोगों में और भी काफ़ी ज़्यादा डेवलपमेंट देखने को मिलती है और यहाँ पे जो है लोग धातु से परिचित होना स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है। तो उसकी बात करेंगे अभी हम लोग। इस काल में जो पत्थरों के बने जो औजार थे वो काफ़ी ही सूक्ष्म हो गए थे। माइक्रोलिथिक युग किसे कहा गया? मध्य पाषाण। और इस काल में लोग और भी सूक्ष्म आकार के पत्थरों का इस्तेमाल करने लगे थे और उसमें खासियत ये थी कि उसमें पॉलिश किए हुए औजार मिले, मतलब उनके ऊपर पॉलिश का, का अवशेष प्राप्त हुआ। तो पूछा जाएगा इस तरह से सवाल कि कहाँ मिले थे, कौन से काल में, तो नौ पाषाण काल में। इस काल में कब आ, क्या हुई थी, कृषि की शुरुआत हुई थी। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पूछा है कौन से काल में कृषि की शुरुआत, मतलब मनुष्य यहाँ से जो है जब उत्खनन किया गया तो प्राप्त हुआ था काफ़ी सारी जौ की, धान की, गेहूँ की, वहाँ पे उत्खनन के दौरान पता चला था। तो इसके कारण ही, इसके द्वारा ही पता चला कि नौ पाषाण काल में क्या है, कृषि की शुरुआत हुई है। सबसे पहले कौन सी कृषि की गई थी, तो जौ की कृषि के प्रमाण मिली है, मोस्ट इंपॉर्टेंट। मानो इस काल में से सब काल से पहले खाद, देखिए अभी तक हम क्या थे, हम लोग खाद्य संग्राहक थे। हम लोग क्या कर रहे थे, खाद को संग्रह कर रहे थे, मतलब खाने को, यानी कि शिकार करके जानवरों को क्या करें, मार करके स्टोर कर रहे थे। लेकिन अब हम लोग क्या करने लगे, हमने क्या किया, कृषि करना स्टार्ट कर दिया। तो मतलब हम लोग उत्पादन करना स्टार्ट करने लगे हैं, यानी कि अब हम लोग मानव खाद्य संग्राहक का रूप ले लिए हैं, ठीक है। तो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये कि कब मानव खाद्य संग्राहक से मानव उत्पादक संग्रह होगा। मिस्टेक हो गया एक चीज़ यहाँ पे ठीक कर लीजिएगा आप लोग। क्वेश्चन यहाँ पे पूछा जाएगा मानव खाद्य संग्राहक से खाद्य उत्पादक होगा, ये याद रखना, यहाँ पे उत्पादक आएगा, उत्पादक कब बना, अच्छा ठीक है, यहाँ लिखा हुआ देखिए, मानव, अब मानव खाद्य संग्राहक से खाद्य उत्पादक हो गए हैं, ठीक है, खाद्य उत्पादक हो गए हैं, क्योंकि उत्पादन करने स्टार्ट कर दिए थे, कृषि की शुरुआत हो गई थी, ठीक है। और उसके बाद ये सबसे इंपॉर्टेंट है कि कृषि देन, पीसीएस का क्वेश्चन पूछा गया है कि कृषि का जो देन है, दो इतिहासकार, एक तो पेरी महोदय है, इन्होंने बोला है कि मिस्र का देन है कृषि का देन जो है वो मिस्र के द्वारा यह सारे सिस्टम में सारी जगह फैली है, और कई इतिहासकार ऐसा मानते भी है। लेकिन और इन्होंने जो प्रूफ दिया था कि जो नील नदी है मिस्र घाटी में गेहूं और जौ का उत्पादन शुरू हुआ था सबसे पहले, इस कारण ये बोलते हैं कि कृषि का देन जो है मिस्र है। लेकिन बेबी लोब जो है रूसी इतिहासकार, इन्होंने कहा कि कृषि का उदय स्थल जो है अफगानिस्तान को ये मानते हैं। तो ये दो नाम याद रखना है, कहाँ कहाँ कृषि का देन हुआ, ये सारी चीज़ें। देखिए बहुत जब अच्छा पेपर बनेगा तो इस तरह के क्वेश्चन आपके बनेंगे पीसीएस में। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट नहीं तो हल्के हल्के से निकल जाएंगे जितना मैंने बताया, मतलब जितना मैं बता दिया हूँ। अगर आज की वीडियो से अगर सवाल नहीं आते तो एक बात याद रखिएगा कि आपको और भी बहुत सारी वीडियो मिलेगी, तो जो चीज़ यहाँ नहीं है वो वहाँ पे भी नहीं मिलेगी, एक बात तो याद रखिएगा। उसके अलावा बहुत कुछ है यहाँ पे, लेकिन उससे इससे एक्स्ट्रा नहीं मिलेगी, इतना तो श्योर शॉट है, क्योंकि काफ़ी मेहनत करके साठ पेज सत्तर पेज पढ़ने के बाद इसको मैंने पाँच से छः पेज में कम कवर किया है।
तो इस काल में जो है मानव ने अस्थायी निवास करना शुरू किया है, मतलब मानव ने क्या किया, अब स्थायी निवास। अभी तक देखिए क्या क्या चेंजेस देखने को मिले, एक तो कृषि करना स्टार्ट कर दिया था, उसके बाद ये खाद्य उत्पादक हो गए, और अब क्या है अस्थायी निवास, मतलब अब जो है स्थायी आ, मतलब कुछ दिनों तक एक जगह इकट्ठा होकर के रहना स्टार्ट हो जाएंगे। अभी गांव का डेवलपमेंट नहीं हुआ, ये याद रखना अभी माइंड में, ठीक है, क्योंकि गांव का डेवलपमेंट का काल अलग है, अभी जस्ट इसके बाद वो आपके एग्जामिनेशन पूछे जाते हैं, इसलिए याद रखना अभी अस्थायी निवास केवल स्टार्ट हुआ, ठीक है, अस्थायी निवास केवल करना शुरू किया है। नेक्स्ट सवाल पूछा जाता है, बहुत ही अच्छा सवाल, मेहरगढ़ जो कहाँ स्थित है, बलूचिस्तान में, इसको क्या कहा जाता है, रोटी का टोकरी, रोटी का टोकरी, टोकरी कहा जाता है, सॉरी। और ऐसा क्यों, क्योंकि गेहूं जौ की खेती मिलने के कारण, क्योंकि यहाँ पे खेती का अवशेष मिले हैं गेहूं का जौ का, इसलिए मेहरगढ़ का जो बलूचिस्तान, मेहरगढ़ जो है बलूचिस्तान में से रोटी का टोकरी कहते हैं। बुर्ज होम जो कहाँ है, जम्मू कश्मीर में, और गुफक करार कहाँ है, जम्मू एंड कश्मीर में। Very very important question, NTPC में पूछा गया बुर्ज होम्स का संबंध है कहाँ से, जम्मू एंड कश्मीर से। तो यहाँ पे जो है एक गर्त होम मिला है या फिर गर्त निवास, मतलब लोगों का रहने का एक स्थान, घर की तरह बात करें, जो मट्टी को काफ़ी थोड़ा सा गड्ढा करके ऊपर से ढक दिया जाता था और यहाँ पे अपने निवास स्थान बना लेते थे रहने के लिए, इसे गर्त निवास कहते थे। ये कहाँ से मिले पूछा जाएगा, बुर्ज होम या गुफक कराल। और गर्त निवास का अर्थ आप समझ गए होंगे रहने का स्थल मनुष्यों का, जमीन को खोद खोद करके नीचे रह रहते थे। और एक कब्र मिले हैं, और कब्र से क्या मिला है, मालिक के साथ साथ, मतलब जिसको जो आप अभी हम लोग कर क्या रहे हैं, पशु पालन कर रहे थे, पशुओं को शिकार कर रहे थे, तो हम लोग क्या थे, खाद पशुओं को पालना पालन शुरू कर दिए तो, तो हम जो पशु को पाल रहे थे, जब हमारी जैसे मृत्यु होती थी, जो हमारा पशु पाल रहे थे उस पशु को भी हमारे साथ क्या किया था, दफना दिया जाता था। तो ये चीज़ का प्रमाण भी हमें बुर्ज होम और गुफक कराल से ही मिला, ठीक है। तो इस चीज़ को भी याद रखना है, कहाँ से मिला है, बुर्ज होम और गुफक करार। और ये क्या चीज़ हमें प्रमाण मिला है, तो ये जो पूछा जाएगा ऑप्शन में आपको मेनली बुर्ज होम भी मिलेगा, तो याद रखना बुर्ज होम और गुफक करार से गर्त निवास मिला है। और बुर्ज होम से हमें क्या मिला, कब्र में मालिक के साथ कुत्ते को या फिर उसके पालतू पशु को दफनाया दफनाया हुआ सिस्टम मिला है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट, यूपी के कोल्डिवा से धान की कृषि का प्रमाण मिला है, मोस्ट इंपॉर्टेंट। अब इस तरह से पूछा जाता है कि भारत में कहाँ सबसे पहले धान की कृषि का प्रमाण मिला, तो यूपी में। और ये केवल भारत में नहीं पूरे वर्ल्ड भी मानते हैं कि सबसे पहले जो धान की कृषि हुई थी कहाँ पे, तो यूपी के कोल्डिवा में। और यूपी का कोल्डिवा कहाँ है, तो याद रखना बेलन नदी घाटी, ये कहाँ है, इलाहाबाद में स्थित है। ये बहुत ही फेमस क्वेश्चन है। अब एक क्वेश्चन और पूछता है सोहन घाटी के बारे में, ठीक है, तो ये कहाँ है, पाकिस्तान में है, ठीक है, पंजाब का जो पश्चिम वाला एरिया जो पाकिस्तान में है वो वहाँ पे सोहन घाटी है। नेक्स्ट सवाल, बुर्ज होम और बिहार के सारण जिले में एक चिरांद स्थल है, ठीक है, चिरांद है प्लेस, bpsc का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए। नौ pasan Kal में सबसे अधिक उपकरण पूछा जाएगा, नौ पाषाण के सबसे अधिक उपकरण बिहार में कहाँ पे मिले हैं, तो चिरांद मिले। चिरांद कहाँ है, सारण जिले में, छपरा में, याद रखना आपको, और बुर्ज होम में मिले हैं।
ठीक है। और इसके बाद अब हम लोग बात करेंगे ताम्र pasan Kal, चालकोलिथिक एज। अब ये भी पत्थर और पाषाण काल से ही है, लेकिन इसमें नाम देख रहे हो एक ताम्र लग गए, यानी कि चालकोलिथिक यानी कैल्कोलिथिक, यही आपके एग्जाम में पूछेगा, ये हिंदी वर्ड नहीं आएगा क्योंकि इससे आपको साफ पता चल रहा है ताम्र से तांबा, पाषाण से पत्थर, यानी कि तांबा पत्थर का कंसेप्ट यहाँ पे लोगों के अंदर आ गया, तो इसलिए चालकोलिथिक पूछता है कि चालकोलिथिक से आप समझते हैं, और ये बिल्कुल पूछा जाएगा ये सवाल। इस काल से मानवों ने पहली बार धातु तांबा, कौन सी धातु का इस्तेमाल किया, तो तांबा का प्रयोग किया था, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अब इस काल में सबसे पहले लोगों ने क्या किया था कि तांबे का भी इस्तेमाल करना शुरू कर दिया था, सबसे पहली धातु थी, और पत्थरों के साथ साथ ये औजार में अब क्या इस्तेमाल करने लगे, तांबा का भी, और अपने जीवन यापन में भी तांबे का इस्तेमाल करने लगे। इसीलिए हम लोग देखते हैं तांबे के बर्तन को काफ़ी ज़्यादा पवित्र भी हम लोग इसीलिए मानते हैं, क्योंकि काफ़ी पुरानी सभ्यता से ये चलती हुई चीज़ें आ रही है। कांसे से फिर इसके बाद सभ्यता आएगा हड़प्पा सभ्यता, जिसमें कांसे के बर्तन को काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हम लोग देते हैं पूजा पाठ वगैरह चीज़ों में, स्टील के बर्तन से के कंपेरिजन से अगर हम लोग बात करें तो। तो अब इस काल की सबसे खास इंपॉर्टेंट चीज़ हमें पढ़नी है इसकी संस्कृति। तो चार संस्कृति बस पढ़नी है, इसके बाद हमारा खत्म हो जाएगा टॉपिक, और काफ़ी दुख दर्द वाला टॉपिक है ये, क्योंकि हार्ड टॉपिक है। इसमें चार संस्कृति, एक आहार संस्कृति, मालवा संस्कृति, उसके बाद है ये कायथा संस्कृति, और एक है आपका जोरवे संस्कृति। ntpc तो ये काफ़ी ज़्यादा दोहराया गया ये क्वेश्चन यहाँ से। देखिए पहला क्वेश्चन पूछा जाता है आहार संस्कृति का संबंध कहाँ से, तो राजस्थान में। और कौन-कौन से राजस्थान के स्थान में सबसे ज़्यादा ये संस्कृति मिली है, और तो याद रखना एक आहार एक प्लेस है राजस्थान में, इसमें सबसे ज़्यादा इस संस्कृति का आपको प्रचलन मिला देखने को, और इस आहार जो प्लेस है इसके नाम पर ही इसका नाम रख दिया गया आहार। दूसरा संस्कृति है मालवा संस्कृति, कहाँ की संस्कृति, मध्य प्रदेश में, और प्रमुख कहाँ इसके मालवा संस्कृति सबसे अधिक देखने को मिली है, तो एरच, नगदा, केथा और नवदा टोली। कहाँ पे होगा ये, तो सब कहाँ होंगे, मध्य प्रदेश में। यहाँ पे सबसे ज़्यादा मालवा संस्कृति देखने को मिले हैं। और एक सबसे अच्छा क्वेश्चन पूछा जाएगा ताम्र pasan Kal. अभी हम लोग किसकी बात करें, ताम्र pasan Kal में उत्कृष्ट मृदभांड जो मिला है, मृदभांड मैंने अभी बताया था मिट्टी का, मिट्टी का बर्तन, तो बहुत देखिए मिट्टी का बर्तन बनाना भी स्टार्ट, क्योंकि खेती के उत्पादन हो तो खेती के उत्पादन हो तो फलों सब्जियां को पकाएंगे ऐसे बर्तन में, तो बहुत अच्छे किस्म की अगर मृदभांड की यानी मिट्टी के बर्तन जो मिली है तो हमें मालवा संस्कृति में ही देखने को मिली है। और ये हमें कैसे पता चला, उत्खनन से पता चला, जब वो हम उत्खनन किए मिट्टी को खोदें तो इससे चीज़ें हमें प्राप्त हुई है, ठीक है। और चित्रकला से भी प्राप्त हुआ है कि लोग कैसे थे, शिकार कर रहे थे, कौन से जानवर शिकार कर रहे थे, कौन इनके पालतू पशु थे, ठीक है। नेक्स्ट कैथा संस्कृति कहाँ के, तो एमपी के, और इसके प्रमुख स्थानों से मिली है कैथा संस्कृति देखने को मिलती है। कौन कौन सा स्थान है, एक कैथा, यहाँ पे उनतीस कंगन मिले हैं तांबे के, याद रखना पूछा जाएगा उनतीस कंगन के तांबे का संबंध किस संस्कृति से, तो कैथा संस्कृति से है। लास्ट संस्कृति एक है जौरवे संस्कृति, ये कहाँ की है, तो महाराष्ट्र की है। जौरवे, नेवासा और दैमाबाद, याद रखना जौर जौरवे, नेवासा, दैमाबाद, ये सारा संस्कृति, ये जौरवे संस्कृति इन तीनों स्थल पे सबसे अधिक देखने को मिले हैं। और भी प्लेस, लेकिन ये इंपॉर्टेंट आपके लिए, जौरवे, नेवासा, दैमाबाद, ठीक है। और इस संस्कृति के लोग जो थे मृतक के अस्थि कलश जो होते थे अस्थि को, या फिर सिंपल याद रखना मृतकों को ये लोग जो दफनाते थे उनका जो डायरेक्शन क्या होता था, उत्तर से दक्षिण, ठीक है, उत्तर दक्षिण स्थिति में गाड़ते थे। बस यही आपको पूछा जाता सवाल।
और सबसे इंपॉर्टेंट सवाल पीसीएस या फिर कोई भी पेपर हो, यहाँ पे जो है गांव का विकास हो गया था। गांव का सबसे पहले जो विकास या फिर गांव का जो डेवलपमेंट सबसे पहले कहाँ हुआ तो ताम्र पाषाण काल। अगर यही पूछ लिया जाए शहरीकरण का डेवलपमेंट या पहली नगरीकरण का डेवलपमेंट कब हुआ तो, तो ये नगरीकरण नहीं है, ये गाँव है। गाँव नगरीकरण हड़प्पा सभ्यता में स्टार्ट होगा, जो आगे हम लोग इसके बाद बात करेंगे। सबसे इंपॉर्टेंट इसकी संस्कृति हो गई, गाँव का डेवलपमेंट स्टार्ट हो गया, और सबसे इंपॉर्टेंट पहली धातु का इस्तेमाल तांबा। I hope आपको ये सारी चीज़ें समझ आ गई होगी। काफ़ी लंबी वीडियो भी बन गई है, मैं चाह रहा था कि एक बार रिवीजन करा दूं। देखिए सारा क्वेश्चन भी रेडी है हमारा, ठीक। इस टॉपिक के मैंने सारे क्वेश्चन भी तैयार कर रखे हैं, पचास के पचास बहुत अच्छे अच्छे सवाल। तो I think बहुत लेट हो जाएगा, नेक्स्ट वीडियो कल तक इसे अपलोड कर दूंगा डिस्कशन के साथ पूरा का पूरा चीज़। आज हमने जितना पढ़ा है सारा रिविजन उसी में कर लेंगे। तो सबसे इंपॉर्टेंट हमने पढ़ा पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल, नौ पाषाण काल, इसकी सारी चीज़ें की विशेषताएं क्या थी मध्य पाषाण काल, आपको ये चीज़ समझ में आ गया। और अब आप कोई किताब पढ़ोगे तो आपको और भी ज़्यादा इंटरेस्ट आएगा। I hope अच्छा लगा होगा वीडियो। वीडियो अच्छा लगा होगा तो एक लाइक करिएगा और यही आपका सपोर्ट है तो सपोर्ट जरूर कीजिएगा। कोई कमेंट हो इस टॉपिक से रिगार्डिंग तो ज़रूर कमेंट कीजिएगा, ठीक है। jpsc का नोटिफिकेशन आ गया है, तैयारी करिए। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।